श्रीमान् वेङ्कटनाथार्यः कवितार्किककेसरी वेदान्ताचार्यवर्यो मे सन्निधत्तां सदा हृदि। आज हम अंतिम दो श्लोक फलश्रुति सहित देखने वाले हैं और चौबीसवां और पच्चीसवां श्लोक है। कल्याणानामविकलनिधिः कापि कारुण्यसीमा नित्या मोदा निगमवचसां मौलिमन्दारमाला सम्पद्दिव्या मधुविजयिनः सन्निधत्तां सदा मे। सैषा देवी सकलभुवनप्रार्थना कामधेनुः। उपचितगुरुभक्तेरुत्थितं वेङ्कटेशात् कलिकलुषनिवृत्त्यै कल्पमानं प्रजानां। सरसिजनिलयाया स्तोत्रमेतत् पठन्तः सकलकुशलसीमा सार्वभौमा भवन्ति। सकलकुशलसीमाः सार्वभौमा भवन्ति। कल्याणानाम अविकलनिधिः, ये लक्ष्मी जी का एक विशेषण है। सभी कल्याणों का, कल्याण यानी कल्याण परंपराओं का, अर्थात अंग्रेजी में प्रॉस्पेरिटी बोलते हैं, जो जो भी हमारे लिए मंगलमय तथ्य हैं उन सब का अविकल निधि ही। और कोई भी ऐसे मंगलमय चीज़ जो लक्ष्मी जी के पास नहीं है, ऐसा कोई नहीं है। इसलिए मंगलों का अविकल निधि ही, कल्याण परंपराओं का अविकल, कोई किसी का वैकल्य नहीं है, किसी का अभाव नहीं है, ऐसे अविकल निधि ही, अर्थात जहाँ सब मंगलमय वस्तु सब इकट्ठा होकर रहती है, ऐसा कल्याणा नाम अविकल निधि ही कौन है? लक्ष्मी जी हैं। कापि कारुण्य सीमा अनिर्वचनीय वाचाम अगोचर, कापि शब्द से ये अर्थ निकलता है। कारुण्य सीमा, करुणा का एक पार है, करुणा का पार है, इससे बढ़कर करुणा और कहीं भी नहीं मिलेगा। ऐसे एक अत्यद्भुत चीज है। ऐसा कहने के लिए कापि कारुण्य सीमा, का अपि शब्द से ऐसे और अनिर्वचनीय है, इस प्रकार की है ऐसा हम बोल नहीं पाएंगे, ऐसा अनिर्वचनीय ऐसा मतलब निकलता है। कापि कारुण्य सीमा नित्यामोदा, सदा संतोष के साथ रहने वाली तथ्य है, ये लक्ष्मी तथ्य है। नित्य आमोदा, आमोद यानी संतोष है। आमोदः प्रमोदः मोदः, आमोदा नित्यामोदा। निगमवचसां मौलि मंदारमाला। वेदवाणी जहां जाकर विश्रांति पाती हो, ऐसा निगमवचसां मौलि अर्थात उपनिषद तत्व है। और उपनिषद तत्व प्रतिपाद्य लक्ष्मी जी तत्व है। निगमवचसां मौलि ही ऐसा उपनिषद भाग को कहते हैं। मंदारमाला, वहाँ रहने वाली एक सुंदर माला अर्थात मंदार वृक्ष की माला जैसे रहने वाली लक्ष्मी तत्व है। निगमवचसां मौलि ही, मौलि ही ऐसा उपनिषद भाग जो भगवान विष्णु के बारे में है और वहाँ माला के रूप से साथ में विराजमान, ऐसा अर्थ भी कह सकते हैं। मौलि मंदार माला संपद्दिव्या, संपद्दिव्या मधुविजयिनः, मधुविजयी ऐसा भगवान विष्णु है। मधुहंता, मधु ऐसे राक्षस के ऊपर विजय पाने वाला, मधुविजयिनः मधुविजयी तत्व को, तत्व का और सम दिव्या संपत्ति, उनका उनका दिव्य संपत्ति के रूप से विराजमान है। अर्थात मधुविजयी जिस चीज को सब अपनी संपत्ति मानते हैं, निजी संपत्ति मानते हैं, तो वो लक्ष्मी तत्व है। इसलिए मधुविजयिनः संपद्दिव्या मधुविजयिनः सन्निधत्तां सदा मे, सदा मे सकल भुवन प्रार्थना कामधेनु, सकल भुवन में तीनों लोकों में रहने वाले सबसे प्रार्थित सब तत्वों को देने के लिए कामधेनु के जैसे विराजमान, अर्थात कामधेनु वांछित प्रद है, उसी प्रकार वांछित प्रद लक्ष्मी तत्व है। सकल भुवन प्रार्थना कामधेनु सदा मे मनसि सन्निधत्ताम, वो सदा के लिए मेरे मन में विराजमान हो जाए, ऐसी प्रार्थना इस श्लोक में करते हैं। सन्निधत्ताम सदा मे सैषा देवी सकल भुवन प्रार्थना कामधेनु मे सन्निधत्ताम। मधुविजयिनः सन्निध मधुविजयिनः दिव्या संपत् सन्निधत्ताम सदा मे सा एषा देवी, ये लक्ष्मी देवी सकल भुवन प्रार्थना काम दिव क्रीडायाम धातु से वो सैषा देवी, सा एषा देवी अनेक प्रकार की लीलाएं भगवान के साथ करने वाली देवः देवी, वो अनेक प्रकार के लीलाओं को के स्वामी हैं और उनकी स्वामिनी देवी सैषा देवी सकल भुवन प्रार्थना कामधेनु, सभी भुवनों को हम चाहें तो भी उसको देने के लिए तैयार हैं, ये और एक अर्थ है। अथवा सकल भुवन में रहने वाले सब मनुष्य हो, दानव हो, दैत्य हो, देव हो, सब लोगों के लिए वांछित अर्थों को प्रदान करने वाली सा मे सन्निधत्ता सन्निधत्ताम सदा के लिए मैं मेरे हृदय में सान्निध्य पाए, ऐसी प्रार्थना है। कल्याणानाम अविकलनिधिः कापि कारुण्यसीमा नित्यामोदा निगमवचसां मौलिमन्दारमाला सम्पद्दिव्या मधुविजयिनः सन्निधत्तां सदा मे सैषा देवी सकलभुवन प्रार्थना कामधेनुः। उपचितगुरुभक्तेः उत्थितं वेङ्कटेशात् कलिकलुषनिवृत्त्यै कल्पमानं प्रजानां सरसिजनिलयायाः स्तोत्रमेतत् पठन्तः सकलकुशलसीमाः सार्वभौमा भवन्ति। उपचित गुरु भक्ति, अत्यधिक गुरु भक्ति, प्रतिदिन अभिवृद्ध हुआ गुरु भक्ति, अभिवृद्ध हुई जो गुरु भक्ति, वो गुरु भक्ति वाला जो वेदांत देशिक है, ऐसे वेंकटेशात उपचित गुरु भक्ते है वेंकटेशात उत्थितम ये स्तोत्र उनके मुखारविंद से निकला हुआ ये तात्पर्य है। अर्थात वेंकटेशात उपचित गुरु भक्ति ही वेंकटेशः, उपचित गुरु भक्ते है वेंकटेशात उत्थितम उत्पन्न हुई। कलिकलुष निवृत्त्यै कल्पमानम, कलि दोष को दूर करने के लिए ये बहुत ही अच्छा स्तोत्र है। काली कालुष्य, कली विडंबना, कली का दोष, इसको दूर करने के लिए कल्पमानम यानी बहुत ही अच्छी तरह उसको कली दोष को दूर करने में समर्थ जो स्तुति है। प्रजानाम कल्पमानम, प्रजाओं के लिए आ, उसी में तत्पर होके रहने वाला ये स्तोत्र है। सरसजनिलयायाः स्तोत्रम, सरसजनिलया, सरसिज कमल, कमल जिसका वासस्थान है, ऐसा सरसज निलया लक्ष्मी जी का ये स्तोत्र को पठन्तः जो बोलते हैं, सकल कुशल सीमाः, सभी कुशल उनके यहाँ उपलब्ध हो जाती है, वो सबको पार करके विराजमान होते हैं, सभी कुशल उनके यहाँ हो जाती है। सार्वभौमाः भवन्ति, वे लोग सार्वभौम भी रहते हैं। सर्वभूमि संबंधी स्वामित्व रहता है, सार्वभौमत्व रहता है। सर्वभूमि संबंधी स्वामित्व को सार्वभौम शब्द से कहते हैं। सार्वभौमाः भवन्ति। उपचित गुरुभक्तेरुत्थितं वेङ्कटेशात् कलिकलुषनिवृत्त्यै कल्पमानं प्रजानां सरसजनिलयायाः स्तोत्रं एतत् पठन्तः सकलकुशलसीमाः सार्वभौमाः भवन्ति। कवितार्किकसिंहाय कल्याणगुणशालिने श्रीमते वेंकटेशाय वेदांत गुरवे नमः। इस प्रकार हम इस स्तोत्र का संपूर्ति करते हैं। इसके प्रेरणा देने वाले इस Acharya Paduka के स्वामी हैं को भी हम बहुत ही धन्यवाद समर्पण करते हैं, क्योंकि वे पृष्ठभूमि में रहकर हमें प्रेरणा स्रोत बनकर रहे थे, जिसकी वजह से ये काम हो पाया। वो धन्य हैं। उनका एक संपूर्ण मंडल जो इसी प्रकार के सेवा में तत्पर हैं, उनकी मंडली उसका कुशल आशासन करते हुए लक्ष्मी जी से प्रार्थना करते हैं कि सबको अपने अपनी मनोकामनाएं पूर्ति करें। इसके साथ मैं विरत होता हूँ। कवितार्किक सिंहाय कल्याण गुणशालिने श्रीमते वेंकटेशाय वेदांत गुरवे नमः।